Hello everyone, this is Aditi and once again a very warm welcome to Current Affairs by Ravi YouTube channel. तो आज संडे है, संडे को हम वीकली Current Affairs देखते हैं और इसमें जो है मैं आपको पिछले पूरे सप्ताह का Current Affairs करवाऊंगी, जिसमें कि 6 मई से 12 मई तक के मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इंक्लूड करे हैं। फ्रेंड्स, आपको जो है डेली बेसिस पे डेली Current Affairs की क्लास करवाई जाती है आपके Ravi Sir के द्वारा, उसमें जो है डेली आपको 20 क्वेश्चंस करवाए जाते हैं और आज की वीडियो में जो है मैं टोटल 120 क्वेश्चन डिस्कस करूंगी। सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे और ये जो है आपका वीकली Current Affairs का एक क्विक रिवीजन है। इससे आपको जो है आपका वीकली Current Affairs का अच्छी तरह से रिवाइज हो पाएगा करंट जितना भी आपने पढ़ा है, ठीक है। तो सेशन के साथ आप एंड तक बने रहिएगा और अगर आपको सेशन इंपॉर्टेंट लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो किसे जम्मू कश्मीर में ग्रैपलिंग खेल समुदाय का जो है अध्यक्ष नियुक्त किया गया? Right answer option number A रहेगा आपका सानिया कादरी। तो सानिया कादरी जो है फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर में जो है ग्रैपलिंग खेल समुदाय का अध्यक्ष इन्हें नियुक्त करा गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे global pride of Sindhi award 2024 से सम्मानित किया गया? Right answer is option number A Pawan Sindhi को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म वीज़ा ने किसे भारत के लिए जो है फ्रेंड्स देश प्रबंधक नियुक्त करा है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी रहेगा आपका सुजई रैना जो है इन्हें डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म वीज़ा ने जो है भारत के लिए देश प्रबंधक नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुपरस्टार चिरंजीवी और वैजयंती माला को जो है किस पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा पद्म विभूषण से। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो है मैंने आपके लिए शॉर्ट इन्फॉर्मेशन रखी है क्योंकि ये आपका जो है एक क्विक रिवीजन है पूरे आपके सप्ताह का। अगर आपको यही क्वेश्चंस जो हैं डिटेल में विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स पढ़ने हैं तो आप हमारी जो है प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हैं डेली Current Affairs वाली, और वहाँ से जो है आप इन्हें डिटेल में भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो किसे जो है लार्सन एंड टुब्रो का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा friends? Option number D R Shankar Raman जो है इन्हें लार्सन एंड टुब्रो के नए अध्यक्ष के रूप में जो है वो नियुक्ति मिली है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो लार्सन एंड टुब्रो के जो है वर्तमान पूर्णकालिक निदेशक और सीएफओ है फ्रेंड्स आर शंकर रमन, और इन्हें जो है लार्सन एंड टुब्रो के अध्यक्ष के पद पर पदोन्नत किया गया है। आर शंकर रमन जो है फ्रेंड्स इन्होंने नवंबर 1994 में जो है एल एंड टी ग्रुप को ज्वाइन करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, फिल्म टाइटैनिक के कैप्टन एडवर्ड स्मिथ का रोल प्ले करने वाले एक्टर बर्नार्ड हिल का जो है फ्रेंड 79 इयर्स की आयु में निधन हो गया। ये जो है ये आपके किस देश से थे? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए रहेगा, ब्रिटेन के थे फ्रेंड्स। और इन्होंने जो है मूवी टाइटैनिक में कैप्टन एडवर्ड स्मिथ का रोल प्ले करा था। नाम है इनका बर्नार्ड हिल और इनका जो है हाल फिलहाल में ही 79 इयर्स की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये हमने ऊपर ही डिस्कस करा था, ठीक है, ये क्वेश्चन आपका रिपीटेड है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसे पर्यटन मंत्रालय में उप सचिव के पद पर नियुक्त किया गया है? Right answer option number D है आपका, ललित ताम्बिंग गई के जो है फ्रेंड्स इन्हें पर्यटन मंत्रालय में नए उप उप सचिव के पद पर जो है वो नियुक्ति मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगली पीढ़ी के अपतटीय गश्ती जहाज वाई डी ट्वेल्व एटी का उद्घाटन जो है ये गोवा में हुआ, इसे जो है फ्रेंड्स किसने विकसित किया? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? Option number C, A and B दोनों, यानी कि गोवा शिपयार्ड लिमिटेड और garden reach ship builders and engineers द्वारा जो है friends Y D twelve eighty जो है इसे विकसित करा गया है और ये जो है अगली पीढ़ी का अपतटीय गश्ती जहाज है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, भारत ने संयुक्त राष्ट्र यानी ये यूएन में जो है फ्रेंड्स किन देशों के विवाद की समाप्ति के लिए दो राज्य समाधान की वकालत की? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, इजराइल और फिलिस्तीन की। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में जारी टाइम 100 हेल्थ लिस्ट में भारत या भारतीय मूल के कितने लोगों को जो है वो शामिल किया गया? तो ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा, पाँच जो है फ्रेंड्स भारतीय मूल लोगों को शामिल किया गया है वर्ष 2024 में जारी टाइम 100 हेल्थ लिस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2024 में राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी यानी कि नाडा ने जो है फ्रेंड्स किस भारतीय पहलवान को अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया? तो right answer option number C है आपका, बजरंग पुनिया जो है इन्हें मई 2024 में नाडा द्वारा जो है फ्रेंड्स अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। 2024 ATP Madrid open tennis tournament का महिला और पुरुष एकल खिताब जो है ये किसने जीता? तो ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम करेक्ट आंसर है, ए एंड बी दोनों। तो फ्रेंड्स ईगा स्विटेक जो है इन्होंने महिलाओं की श्रेणी में अपना 2024 ATP Madrid open tennis tournament जीता। वहीं एंड्रे रूबलेव जो है इन्होंने पुरुषों की श्रेणी में जो है अपना 2024 ATP Madrid open tennis tournament का टाइटल जो है वो जीता है। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे अमीर शहरों की रिपोर्ट 2024 में जो है किस भारतीय शहर को दुनिया के शीर्ष 50 सबसे अमीर शहरों में शामिल किया गया?
तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त ए एंड बी। तो फ्रेंड्स, मुंबई और दिल्ली को जो है सबसे अमीर शहरों की रिपोर्ट 2024 में जो है शीर्ष 50 में शामिल किया गया है। अगर बात करें इस रिपोर्ट के जारीकर्ता की, तो इसे जारी करा गया है न्यू वर्ल्ड वेल्थ और हेनले एंड पार्टनर्स द्वारा। टॉप तीन जो है फ्रेंड शहरों के नाम जानते हैं जो कि इस लिस्ट में शीर्ष स्थान पर रहे। तो नंबर वन पे है संयुक्त राज्य अमेरिका का न्यूयॉर्क, नंबर टू पे है बे एरिया, ये भी संयुक्त राज्य अमेरिका का शहर है, और नंबर थ्री पे है आपका जापान का टोक्यो। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस दिन को जो है विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में घोषित किया गया? Right answer option number B है 25 मई को जो है फ्रेंड्स यूएन द्वारा विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में जो है वो घोषित किया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो किस देश में जो है माता तीर्थ ओनसी उत्सव 2024 मनाया गया? तो ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा, नेपाल में जो है सेलिब्रेट किया गया है माता तीर्थ ओनसी उत्सव 2024। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं क्वेश्चन से रिलेटेड। तो माता तीर्थ ओनसी नेपाल में जो है फ्रेंड्स एक एक दिवसीय त्यौहार है। ये दिन जो है ये माताओं और मातृत्व के सम्मान के लिए मनाया जाता है। ये त्यौहार चंद्र कैलेंडर के अनुसार जो है बैसाख महीने में आने वाली अमावस्या को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए पहला कानून जो है वो किसने अपनाया? Right answer option number B है आपका यूरोपीय संघ द्वारा जो है फ्रेंड्स ये कानून अपनाया गया है। किस चीज़ के लिए? महिलाओं के खिलाफ हिंसा के से जो है निपटने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2024 में एआई के लिए आईएसओ 42001 2023 प्रमाणन प्राप्त करने वाली दुनिया की जो पहली आई IT company है फ्रेंड्स वो कौन सी बनी? तो option number B right answer रहेगा इन्फोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वर्ष 2024 में सिंगापुर भारत समुद्री द्वीपक्षीय अभ्यास का कौन सा संस्करण जो है ये आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में आयोजित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स वर्ष 2024 में जो है सिम्बेक्स का इकतीसवां जो है संस्करण आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर? आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए जो है एकदम करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो उन्नत वायु श्वास इंजन के लिए जो है तरल रैमजेट ईंधन का सफल परीक्षण किसके द्वारा किया गया? तो right answer option number A है आपका D M S R D E द्वारा जो है फ्रेंड्स इसका सफल परीक्षण करा गया है। और D M S R D E को जो है हिंदी में रक्षा सामग्री और भंडार अनुसंधान एवं विकास प्रतिष्ठान के नाम से जो है जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, तो कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने किस स्थान पर कृषि एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र का जो है उद्घाटन किया? Right answer option number A है आपका नई दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2024 में फिल्म निर्माता संगीत सिवन का जो है फ्रेंड्स 61 ईयर्स की आयु में निधन हो गया। ये जो है ये किस राज्य से संबंधित थे? तो इनका संबंध था केरल राज्य से। ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम राइट आंसर रहेगा। फ्रेंड्स ये जो है एक फिल्म निर्माता थे, नाम था इनका संगीत सिवन और इनका हाल फिलहाल में ही जो है 61 ईयर्स की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का पहला रेल कोच रेस्टोरेंट जो है ये कहाँ पर शुरू किया जाएगा? Right answer option number B है आपका, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में जो है पहला रेल कोच रेस्टोरेंट फ्रेंड्स शुरू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो विश्व ल्यूपस दिवस 2024 जो है ये कब मनाया गया? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? ऑप्शन नंबर ए, 10 मई को जो है फ्रेंड सेलिब्रेट करा गया विश्व ल्यूपस दिवस 2024। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो समाचारों में देखा गया रिटाकुबा ब्लैंको ग्लेशियर जो है फ्रेंड्स ये किस देश में स्थित है? Right answer option number B है आपका कोलंबिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस राज्य के सोमनाथ जिले के गिरवन मतदान केंद्र पर जो है फ्रेंड 100% मतदान हुआ? Right answer is option number A Gujarat के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वर्ष 2024 में डिजिटल भंडारण का विस्तार करते हुए गूगल वॉलेट ऐप जो है फ्रेंड्स ये किस देश में उपलब्ध करवाया गया? तो गूगल वॉलेट ऐप जो है ये आपका उपलब्ध करवाया गया है भारत में। Option number D right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद की रिपोर्ट के अनुसार भारत में जो हिंदुओं की संख्या है फ्रेंड्स वो कितने प्रतिशत कम हुई? Right answer option number A है 7.82% जो है वो हिंदुओं की संख्या कम हुई है प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद की रिपोर्ट के अनुसार। आइए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर ले। तो इस रिपोर्ट में जो है खुलासा हुआ कि भारत में जो है 1950 से 2015 के बीच हिंदुओं की आबादी जो है फ्रेंड्स ये सात दशमलव आठ दो फीसदी घट गई है। और वहीं अगर बात करें मुस्लिमों की आबादी की तो उसमें जो है फ्रेंड्स बढ़ोतरी हुई है 43.15 फीसदी से, ठीक है। धार्मिक अल्पसंख्यकों की हिस्सेदारी एक क्रॉस कंट्री विश्लेषण शीर्षक वाले पेपर में आगे कहा गया कि भारत की आबादी में जैनियों की हिस्सेदारी जो है ये 1950 में 0.45% से घटकर 2015 में जो है 0.36% हो गई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में H D F C life insurance के जो अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए हैं उनका क्या नाम है? तो option number A right answer रहेगा के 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 की मिस्त्री।
नेक्स्ट देखिए, विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता? तो ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स, कायरन विल्सन जो है इनके द्वारा जीता गया है विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2024 का टाइटल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना और भारतीय वायुसेना ने जो है संयुक्त गगन स्ट्राइक द्वितीय अभ्यास का आयोजन कहाँ किया? तो option number A right answer रहेगा आपका पंजाब में। नेक्स्ट देखिए, मई 2024 में जारी पांचवी ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी रिव्यू रिपोर्ट के अनुसार जो है फ्रेंड्स 2023 में सौर ऊर्जा उत्पादन में भारत का जो है विश्व में कौन सा स्थान रहा? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है आपका, तीसरा स्थान रहा भारत का इसमें, किसमें? ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी रिव्यू रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। इसमें जो है फ्रेंड्स शीर्ष तीन मैं आपको सौर ऊर्जा उत्पादक देशों के नाम बता देती हूँ जो कि टॉप थ्री में रहे। तो नंबर वन पे है चीन, नंबर टू पे है संयुक्त राज्य अमेरिका और नंबर थ्री पे है हमारा प्यारा भारत। 2023 में भारत में उत्पादित कुल बिजली में सौर ऊर्जा का योगदान जो है फ्रेंड्स वो पाँच दशमलव आठ प्रतिशत है। नेक्स्ट देखिए, मई 2024 में किस राज्य सरकार ने जो है पिरुल लाओ पैसे पाओ अभियान जो है ये शुरू किया? तो ये शुरू करा गया उत्तराखंड द्वारा। Option number B correct answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने पवन ऊर्जा स्टेशनों के लिए भारत की कंपनी अदानी ग्रीन एनर्जी के साथ जो है 20 साल के लिए बिजली खरीद समझौता किया है? Right answer option number B रहेगा फ्रेंड, श्रीलंका ने जो है पवन ऊर्जा स्टेशनों के लिए भारत की कंपनी अदानी ग्रीन एनर्जी के साथ 20 साल के लिए जो है बिजली खरीद समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो, इसरो ने जो है friend semi cryogenic pre burner ignition test article का सफल परीक्षण कहाँ किया? तो ये सफल परीक्षण करा है इसरो ने फ्रेंड्स तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारत द्वारा चीन सीमा की निगरानी के लिए अमरीकी Predator M Q nine B drone जो है फ्रेंड्स ये कहाँ पर तैनात किया जाएगा? तो ये तैनात किया जाएगा उत्तर प्रदेश में। Option number B right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2024 में किस बैंक ने एनआरआई कस्टम्स के कस्टमर्स के लिए जो है अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल नंबरों में यूपीआई सुविधा शुरू की? Right answer option number A है आपका आईसीआईसीआई बैंक द्वारा जो है फ्रेंड्स एनआरआई कस्टमर्स के लिए अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल नंबरों पे यूपीआई सुविधा जो है ये शुरू करी गई किसके द्वारा? आईसीआईसीआई बैंक द्वारा मई 2024 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं आपके आज के, तो अग्रणी भारतीय फिनटेक कंपनी सेतु ने जो है भारत के पहले बड़े भाषा मॉडल का अनावरण किया, इसका क्या नाम है? तो option number A right answer रहेगा, इसका नाम है फ्रेंड सेसम।
नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में भारत की सीनियर पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच जो है वो किसे नियुक्त किया गया? तो option number A right answer है स्कॉट फ्लेमिंग जो है इन्हें भारत की सीनियर पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच नियुक्त करा गया वर्ष 2024 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वर्ष 2024 में किस देश ने यू फेई होंग को जो है भारत में अपना राजदूत नियुक्त किया? Right answer option number C रहेगा आपका फ्रेंड्स, चीन द्वारा जो है यू फेई होंग को भारत में अपना नया राजदूत नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो फेई होंग जो है ये राजनयिक सुन वेइदोंग का स्थान लेंगे जो अभी चीन में उप विदेश मंत्री का पद संभाल रहे हैं। क्वेश्चन में बात चीन की आई है तो चीन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता दूं। चीन जो है फ्रेंड्स ये एशिया में स्थित देश है, राजधानी इसकी है बीजिंग, करंट राष्ट्रपति है यहाँ के शी जिनपिंग। नेक्स्ट देखिए, भारत और किस देश के बीच पांचवी सीमा संयुक्त शुल्क समूह की बैठक लद्दाख के लेह में जो है आयोजित हुई? Right answer option number B रहेगा फ्रेंड्स, भारत और भूटान के बीच जो है पांचवी सीमा संयुक्त शुल्क समूह की बैठक जो है ये लद्दाख के लेह में आयोजित की गई थी। क्वेश्चन बात भूटान की आई है तो भूटान जो है ये एशिया में स्थित देश है जिसकी कैपिटल है थिम्फू और यहाँ की मुद्रा है नगुलट्रम। यहाँ के जो करंट प्रधानमंत्री है फ्रेंड्स उनका नाम है Tshering Tobgay. Next question, International Organisation for Migration की ग्लोबल माइग्रेशन रिपोर्ट 2024 के अनुसार प्रवासी देशवासियों में 100 बिलियन डॉलर से अधिक प्राप्त करने वाला पहला देश जो है वो कौन सा है? तो वो बन गया है आपका भारत। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर रहेगा। इसमें जो फ्रेंड्स शीर्ष तीन देश रहे उनके नाम बताती हूँ आपको। तो नंबर वन पे है हमारा प्यारा भारत, नंबर टू पे है मैक्सिको, नंबर थ्री पे है आपका चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2024 में किस देश ने पश्चिमी खतरों के बीच सामरिक परमाणु हथियार अभियान की घोषणा करी? राइट आंसर रहेगा आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रूस ने। नेक्स्ट देखिए, किस विश्वविद्यालय द्वारा रन फॉर विकसित भारत 2024 मैराथन का आयोजन किया गया? तो right answer option number A है फ्रेंड्स आपका दिल्ली विश्वविद्यालय द्वारा जो है रन फॉर विकसित भारत 2024 मैराथन का आयोजन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ ने जो है शिंकुला टनल का निर्माण शुरू किया है। ये टनल जो है किस राज्य में स्थित है? तो ये आपकी स्थित है फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है ये राइट आंसर रहेगा। और फ्रेंड्स शिंकुला टनल जो है इसका निर्माण शुरू करा गया है, किसके द्वारा करा गया है शुरू? बीआरओ द्वारा। ये भी पॉइंट आपने ध्यान में रखना है। और ये टनल किस राज्य में है? हिमाचल प्रदेश में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो महाराणा प्रताप जी की जो जयंती है 2024 में ये कब मनाई गई? तो ये मनाई गई है फ्रेंड्स 9 मई को। Option number A right answer है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित एशियाई अंडर 22 और युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारतीय मुक्केबाजों ने कुल कितने पदक जीते? Right answer option number C रहेगा आपका। टोटल 43 मेडल्स जो है ये जीते गए हमारे फ्रेंड्स भारतीय मुक्केबाजों द्वारा किस एशियाई अंडर 22 और युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप में। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर ले क्वेश्चन से रिलेटेड। तो कजाकिस्तान के अस्ताना में जो है एशियाई अंडर 22 और युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था, जिसमें कि फ्रेंड्स भारतीय मुक्केबाजों ने टोटल 43 मेडल्स जीते हैं। अगर बात करें इस चैंपियन की चैंपियनशिप की दोनों श्रेणियों में इंडिया द्वारा जो है कितने मेडल्स जीते गए, तो इसमें इंडिया ने 12 गोल्ड जीते, 14 सिल्वर और 17 ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम करे। भारतीय भारत जो है फ्रेंड्स ये मेजबान कजाकिस्तान के बाद पदक तालिका में दूसरे स्थान पर रहा। वहीं कजाकिस्तान जो है ये 48 मेडल्स के साथ इस टैली में जो है नंबर वन स्थान पर रहा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ग्लाइप्टोथोरेक्स पुण्यव्रताई जो समाचारों में देखी गई ये जो है किस प्रजाति से संबंधित है? तो ये आपकी संबंधित है कैटफिश की प्रजाति से। Option number B right answer रहेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो I C A R N B F G R के अरुणाचल प्रदेश की ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी तुंग स्ट्रीम में एक नई कैटफिश प्रजाति जिसका नाम है ग्लाइप्टोथोरेक्स पुण्यव्रताई की खोज की गई। ये रात्रिचर और बेंथिक है जो कि कैटफिश के बीच आम लक्षण है। कैटफिश जो है फ्रेंड्स इसकी 2000 से अधिक प्रजाति हैं, हैं प्रजातियां हैं और ये जो है ये आपको ज़्यादातर मीठे पानी में ही मिलेंगी और ये जो है मीठे पानी में रहना पसंद करती हैं। नेक्स्ट की बात करें तो विश्व डिंब ग्रंथि कैंसर दिवस यानी कि वर्ल्ड ओवेरियन कैंसर डे 2024 ये कब मनाया गया? तो ये आपका मनाया गया फ्रेंड्स 8 मई को। Option number A right answer रहेगा। और बात करें इसकी थीम की तो थीम आपको ध्यान में रखनी है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थीम थी 2024 की कोई महिला पीछे ना छूटे यानी कि no women left behind. Next question देखते हैं तो भारत फ्रांस संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है शक्ति 2024, इसका जो सातवां संस्करण है ये कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आपका आयोजित करा गया फ्रेंड्स मेघालय के उमरोई में। Option number A correct answer रहेगा। फ्रेंड्स आपको जो है मैं इस वीडियो में एक बार क्विक रिवीजन करवा रही हूँ और इसमें जो है मैंने एकदम कंप्लीट जो है क्वेश्चंस इंक्लूड करे हैं। जो भी आपने पिछले भी Current Affairs के क्वेश्चन पढ़े होंगे वो सभी क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूडेड है। एक भी क्वेश्चन जो है इस वीडियो में ऐसा नहीं है कि मैंने इंक्लूड नहीं करा, ठीक है। लास्ट सिक्स डे में आपके जो है अगर हम ट्वेंटी के हिसाब से क्वेश्चन देखें टोटल वन ट्वेंटी क्वेश्चंस बनते हैं, तो वन ट्वेंटी के वन ट्वेंटी क्वेश्चंस ही मैं आपको कंप्लीट करवाती हूँ। तो वीडियो को आपने लाइक और शेयर ज़रूर करना है फ्रेंड्स, इससे हमारा हौसला बढ़ेगा और हम आपको टाइम टू टाइम जो है अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे वीडियो प्रोवाइड करवाते रहेंगे। एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट जो है हमारा कॉन्टेंट रहता है और आपको जो है फ्री पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाती है। जो वीडियो चैनल पे आती है हमारे Telegram channel Current Affairs By Ravi पे आपको डेली बेसिस पे फ्री पीडीएफ भी मिलती है। तो फ्रेंड्स आपने वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है। कमेंट सेक्शन में आप हमारा हमें जो है अपना कमेंट भी दे सकते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पे चाहिए ये भी आप हमें बता सकते हैं। अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं, फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं इस चैनल पे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो मई 2024 में सशस्त्र बलों के लिए भारत का जो पहला स्वदेशी आत्मघाती ड्रोन है जिसका नाम है लोइटरिंग एरियल म्यूनिशन, किसने लॉन्च करा? तो ये आपका लॉन्च करा गया है फ्रेंड्स के डी एस द्वारा, यानी कि कैडेट डिफेंस सिस्टम द्वारा। Option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट देखिए, भारतीय वायुसेना के एवरो 748 बेड़े को बदलने के लिए भारत ने कितने एयरबस सी टू नाइन्टी फाइव विमान खरीदे? Right answer option number A है टोटल 56। नेक्स्ट देखिए, मई 2024 को भारत ने किस देश को जो है फ्रेंड्स 14,000 टन गैर बासमती चावल के निर्यात को अनुमति दी? Right answer option number C है आपका मॉरिशस को जो है फ्रेंड्स मई 2024 में भारत ने 14,000 टन गैर बासमती चावल के निर्यात की अनुमति दी है। नेक्स्ट देखिए, तमिलनाडु के दक्षिण पूर्व तट पर मरीन टार्डिग्रेड की नई प्रजाति जिसका नाम है पेटिलिप्स चंद्रायनी, इस ये मिली है। इसका नाम जो है ये किसके नाम पर रखा गया? तो इसका नाम रखा गया है हमारे चंद्रयान थ्री मिशन के ऊपर। Option number A right answer है। नेक्स्ट देखिए, भारत के तेजस्विन शंकर ने जो है अमेरिका के टक्सन में U S A T F throw festival में पुरुषों की हाई जंप स्पर्धा में जो है फ्रेंड्स कौन सा स्थान हासिल किया? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है आपका पहला स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सार्वजनिक सेवा के लिए 2024 पुलित्जर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? Option number A right answer रहेगा फ्रेंड्स, प्रो पब्लिका संस्था जो है इसे सार्वजनिक सेवा के लिए जो है 2024 के पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो इकतीसवें अरेबियन ट्रैवल मार्ट 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए आपका संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में जो है फ्रेंड्स इकतीसवें अरेबियन ट्रैवल मार्ट 2024 का आयोजन किया गया था। तो चलिए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देती हूँ। तो मध्य पूर्व पर्यटन बाजार में भारत की उपस्थिति को मजबूत करने के लिए जो है पर्यटन मंत्रालय ने 6 से 9 मई 2024 तक दुबई में आयोजित होने वाले अरेबियन ट्रैवल मार्ट 2024 में भाग लिया था। इसके अनुरूप अतुल्य भारत मंडप का जो है फ्रेंड्स उद्घाटन किया गया। अगर बात करें फ्रेंड्स इकतीसवें अरेबियन ट्रैवल मार्ट 2024 की थीम की कि ये किस विषय पर आधारित था, तो ये था आपका सशक्त नवाचार उद्यमिता के माध्यम से यात्रा में बदलाव थीम पर आधारित।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की जो पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन की गई माइक्रोचिप है जिसका नाम है सिक्योर आईओटी, इसे जो है किस कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया? तो right answer option number B है आपका माइंड ग्रोव टेक्नोलॉजी द्वारा जो है फ्रेंड्स इसे लॉन्च करा गया और ये जो है भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन की गई माइक्रोचिप है, ठीक है, जिसका नाम है सिक्योर आईओटी। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लें। तो भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन की गई माइक्रोचिप सिक्योर आईओटी को आईआईटी मद्रास से जुड़े semiconductor startup mind Grove technology द्वारा जो है फ्रेंड्स वो लॉन्च करा गया। ये जो है ये भारत का पहला वाणिज्यिक high performance system on chip है। ये चिप जो है ये TV, washing machine, air conditioner और रेफ्रिजरेटर जैसे उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों के लिए जो है वो डिज़ाइन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त वर्ष 2025 में इंडिया रेटिंग में ने भारत की जीडीपी दर जो है फ्रेंड्स ये कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? Right answer option number B है सात पॉइंट वन परसेंट जो है ये अनुमान लगा लगाया गया है भारत की जीडीपी दर का, किसके द्वारा? इंडिया रेटिंग द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है मई 2024 में वेस्ट नाइल वायरस बुखार के मामले जो है ये किस राज्य में देखे गए? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, केरल में जो है फ्रेंड्स वेस्ट नाइल वायरस बुखार के मामले देखे गए हैं। नेक्स्ट देखिए, मई 2024 में प्रसिद्ध उर्दू लेखक जिनका नाम था सलम, सलाम बिन रजाक का 83 इयर्स की आयु में जो है निधन हो गया। ये जो है फ्रेंड्स ये किस राज्य से थे? तो ये थे महाराष्ट्र राज्य से। Option number B is the correct answer. Next देखिए, मई 2024 में जारी राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय की रिपोर्ट के अनुसार किस देश की जनसंख्या में पिछले आठ दशकों में जो है फ्रेंड्स सबसे कम वृद्धि देखी गई? तो right answer option number A है आपका नेपाल की। तो देखिए 2024 में जारी एक राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय की रिपोर्ट के अनुसार जो है नेपाल में पिछले आठ दशकों में जो है सबसे कम जनसंख्या वृद्धि देखी गई है। वर्ष 2024 में रविंद्रनाथ टैगोर जी की जो है फ्रेंड्स एक सौ तिरसठवीं जयंती जो है ये कहाँ मनाई गई, कब मनाई गई? <clears throat> वर्ष 2024 में रविंद्रनाथ टैगोर जी की जो है वन सिक्सटी थर्ड जयंती मनाई गई है, तो ये कब मनाई गई? तो option number A right answer है आपका आठ मई को जो है रविंद्रनाथ टैगोर जी की वन सिक्सटी थर्ड जो है फ्रेंड्स जयंती सेलिब्रेट हुई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो फ्रेंड्स रविंद्रनाथ टैगोर जी जो है एक प्रख्यात विद्वान थे जिनका कि जन्म सात मई 1861 को कोलकाता में हुआ था। साहित्य के क्षेत्र में जो है वर्ष 1930 में नोबेल पुरस्कार पाने वाले ये पहले भारतीय थे और महात्मा गांधी जी ने इन्हें गुरुदेव की उपाधि दी थी। भारत का जो राष्ट्रीय गान है फ्रेंड्स जनगण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान अमार सोनार बांग्ला, ये जो है ये रविंद्रनाथ टैगोर जी की ही रचनाओं की देन है।
नेक्स्ट है आपका, किस कंपनी ने भारत में राजस्व आधारित वित्त स्टार्टअप के लिए पहला एनबीएफसी लाइसेंस हासिल किया? Right answer option number A है आपका गेट वेंटेज ने। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में गिफ्ट सिटी में सहायक कंपनी स्थापित करने के लिए किस संगठन को आरबीआई की मंजूरी मिली? Right answer option number C है आपका आरईसी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में पनामा के नए राष्ट्रपति जो है फ्रेंड्स वो कौन चुने गए? तो option number B right answer रहेगा जोस राउल मुलिनो जो है फ्रेंड्स, इन्हें वर्ष 2024 में पनामा के नए राष्ट्रपति चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो विश्व रेड क्रॉस दिवस जो है ये 2024 में हमने सेलिब्रेट करा 8 मई को। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। थीम इसकी इंपॉर्टेंट है, थीम आपको याद रखनी है, मैं खुशी के साथ देता हूँ और जो खुशी मैं देता हूँ वह एक पुरस्कार है, ठीक है, यानी कि I give with joy and the joy I give is a reward. Next question, ICC महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का जो आयोजन है फ्रेंड्स ये किस देश में किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, बांग्लादेश में जो है आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का फ्रेंड्स आयोजन होगा। नेक्स्ट देखिए, Oxford book store book cover पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? Option number C right answer है भावी मेहता को। नेक्स्ट देखिए, formula one 2024 Miami grand prix का जो टाइटल है फ्रेंड्स वो किसने जीता? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, लैंडो नोरिस जो है इनके द्वारा मियामी ग्रैंड प्रिक्स 2024 का जो है टाइटल जीता गया, जो कि एक फार्मूला वन कार रेस है। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में भारतीय मूल की कौन सी अंतरिक्ष यात्री जो है फ्रेंड्स वो तीसरी बार अंतरिक्ष की यात्रा करने जा रही हैं? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा सुनीता विलियम्स। नेक्स्ट देखिए, किस देश ने सौ रुपए के नए नोट में बने नक्शे में भारत के तीन इलाकों को दर्शाया है? Right answer option number B रहेगा नेपाल ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ला लीगा 2023-24 का जो छत्तीसवां खिताब है फ्रेंड्स ये जीतकर किस टीम ने जो है एक रिकॉर्ड बना दिया है? तो ये रिकॉर्ड बना दिया है आपका रियल मैड्रिड ने, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। इन्होंने जो है ला लीगा 2023-24 का छत्तीसवां टाइटल अपने नाम किया है। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ ने जो है फ्रेंड्स सिक्सटी फिफ्थ अपना स्थापना दिवस सेलिब्रेट करा। तो ये दिवस जो है ये कब सेलिब्रेट करती है बीआरओ अपना स्थापना दिवस, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा सात मई को।
नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में स्कूल ऑन व्हील परियोजना का उद्घाटन जो है वो किस राज्य में किया गया? Right answer option number B रहेगा आपका, मणिपुर में जो है स्कूल ऑन व्हील परियोजना का उद्घाटन हुआ है 2024 में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में किस देश ने विमान वाहक पोत जिसका नाम है फूजियान, इसका जो है सफल परीक्षण किया? Right answer option number D रहेगा आपका, चीन द्वारा जो है फ्रेंड्स फूजियान का सफल परीक्षण किया गया है और ये जो है एक विमान वाहक पोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजनेस मैनेजमेंट में हार्वर्ड विश्वविद्यालय का पाठ्यक्रम पेश करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय जो है वो कौन सा बना? Right answer option number B रहेगा आपका, चंडीगढ़ विश्वविद्यालय। नेक्स्ट देखिए, केंद्र सरकार ने पेंशन विभाग ने सरकारी सेवानिवृत्त लोगों के लिए कौन सा एकीकृत पोर्टल जो है फ्रेंड्स ये लॉन्च किया? तो इस पोर्टल का नाम है Bhavishya portal. Option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व अस्थमा दिवस जो है फ्रेंड्स ये 2024 में कब मनाया गया? तो right answer option number B रहेगा, 7 मई को सेलिब्रेट करा गया विश्व अस्थमा दिवस 2024। हर साल जो है फ्रेंड्स मई महीने के पहले मंगलवार को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है और इस बार ये जो है 7 मई को मनाया गया। बात करें वर्ष 2024 की इसकी थीम की, तो थीम थी अस्थमा शिक्षा सशक्तिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश ने इंटरबैंक भुगतान प्रणालियों पर एकीकृत भुगतान इंटरफेस लॉन्च करने के लिए जो है सहमति व्यक्त की? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा फ्रेंड्स, भारत और घाना ने जो है इंटरबैंक भुगतान प्रणालियों पर एकीकृत भुगतान इंटरफेस लॉन्च करने के लिए जो है वो सहमति व्यक्त की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, किस राज्य सरकार ने बाघों की संख्या को पुनर्जीवित करने के लिए जो है ताड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्व में सह्याद्री बाघ अभ्यारण्य में बाघों के स्थानांतरण करने का निर्णय जो है वो लिया? तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा friends option number B, sorry option number C, Maharashtra ने जो है फ्रेंड्स बाघों की जो है संख्या को पुनर्जीवित करने के लिए ताड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्व से सह्याद्री जो है बाघ अभ्यारण्य में बाघों के स्थानांतरित करने का जो है वो निर्णय लिया। नेक्स्ट देखिए, पैराफिन ईंधन से संचालित रॉकेट एस आर सेवेंटी फाइव का पहली बार ऑस्ट्रेलिया में सफल प्रक्षेपण जो है वो किया गया। इसे जो है किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च करा गया फ्रेंड्स हाई इम्पल्स कंपनी, जो कि जर्मनी की कंपनी है, इसके द्वारा, ठीक है। और इसे जो है पहली बार ऑस्ट्रेलिया में सफल प्रक्षेपण जो है इसका किया गया। नाम क्या है इस रॉकेट का? S R seventy five. Next है आपका मई 2024 में Covid nineteen variant flu like respiratory tract के मामले जो है वो किस देश में देखने को मिले? तो ये देखने को मिले हैं अमेरिका में। Option number A right answer है। नेक्स्ट आपका अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया?
Right answer option number A रहेगा फ्रेंड्स, 8 मई को सेलिब्रेट करा गया अंतर्राष्ट्रीय थैलेसीमिया दिवस 2024। और इस बार की थीम थी इसकी जीवन को सशक्त बनाना, प्रगति को गले लगाना, सभी के लिए न्याय संगत और सुलभ थैलेसीमिया उपचार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री के रूप में नियुक्त किया जाएगा? तो option number B right answer है फ्रेंड्स, जॉन स्वाइनी जो है इन्हें स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री के रूप में नियुक्ति दी जाएगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो हमजा यूसुफ द्वारा एसएनपी नेता और स्कॉटिश प्रथम मंत्री के रूप में पद छोड़ने की घोषणा के ठीक एक सप्ताह बाद जो है जॉन स्वाइनी जो है इस पद पर नेतृत्व करेंगे। स्कॉटलैंड की बात आई है क्वेश्चन में, स्कॉटलैंड से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। तो स्कॉटलैंड जो है फ्रेंड्स ये यूनाइटेड किंगडम का एक देश है जिसकी राजधानी है एडिनबर्ग और यहाँ की जो करेंसी है उसका नाम है pound sterling. Next question, Indian Super League 2023-24 का जो फाइनल खिताब है फ्रेंड्स वो किसने जीता? तो option number B right answer रहेगा मुंबई सिटी एफसी ने। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में व्लादिमीर पुतिन ने कौन सी बार रूस के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? Right answer option number A है फ्रेंड्स, पांचवी बार जो है 2024 में व्लादिमीर पुतिन ने रूस के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आसियान भारत वरिष्ठ अधिकारियों की 26वीं बैठक जो है ये कहाँ आयोजित की गई? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, भारत के नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, गुरुग्राम प्रशासन ने लोकसभा चुनाव हेतु किस भारतीय खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर जो है फ्रेंड्स वो बनाया? तो option number D right answer रहेगा युजवेंद्र चाहल जो है इन्हें गुरुग्राम प्रशासन ने लोकसभा चुनाव हेतु जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत की किस कंपनी ने दुनिया की पहली सीएनजी संचालित मोटरसाइकिल ब्रूजर 125 जो है फ्रेंड्स ये लॉन्च करने की घोषणा करी? तो option number A right answer है बजाज ऑटो लिमिटेड जो है फ्रेंड्स इन्होंने दुनिया की पहली सीएनजी संचालित मोटरसाइकिल ब्रूजर 125 लॉन्च करने की घोषणा की है। नेक्स्ट देखिए, किस देश की बैडमिंटन टीम ने 2024 थॉमस और उबेर कप जो है ये इसका टाइटल अपने नाम किया? तो ये जीता है फ्रेंड्स चीन ने। Option number B right answer रहेगा। चीन ने जो है फ्रेंड्स 2024 का थॉमस कप और उबेर कप जो है ये दोनों जीता है। आइए इस क्वेश्चन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो चीन की बैडमिंटन टीम ने जो है पुरुष के थॉमस कप और महिला के उबेर कप का टाइटल जो है ये जीत लिया है। थॉमस और उबेर कप जो है फ्रेंड्स ये हर दो साल में आयोजित किया जाता है और इसका आयोजन विश्व बैडमिंटन शासी निकाय बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा जो है वो किया जाता है। बात करें इसके संस्करण की तो 2024 में थॉमस कप का जो है 33वां संस्करण आयोजित किया गया था और वहीं उबेर कप का जो है 30वां संस्करण आयोजित किया गया था। थॉमस और उबेर कप का जो 2024 का संस्करण था फ्रेंड्स ये 27 अप्रैल से 5 मई 2024 तक चीन के जो है चेंगदू में आयोजित किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं तो मई 2024 में यूनिसेफ इंडिया ने जो है अपने किस आ, किसे जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो option number C right answer रहेगा करीना कपूर खान को जो है फ्रेंड्स यूनिसेफ इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया मई 2024 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किसे आयुष मंत्रालय में निदेशक जो है वो नियुक्त किया गया? Right answer option number D है आपका सुबोध कुमार को आयुष मंत्रालय में निदेशक के रूप में नियुक्ति दी गई है। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में भारत नाइजीरिया संयुक्त व्यापार समिति का दूसरा सत्र जो है ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो option number B right answer रहेगा नाइजीरिया के अबुजा में जो है फ्रेंड्स दूसरा सत्र आयोजित हुआ था भारत नाइजीरिया संयुक्त व्यापार समिति का 2024 में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी और किस देश के महालेखा परीक्षक ने जो है फ्रेंड्स ऑडिटिंग सहयोग के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए? तो option number C right answer रहेगा भारत और नेपाल के जो है फ्रेंड्स नियंत्रक और महालेखा परीक्षक परीक्षक इन्होंने जो है ऑडिटिंग सहयोग के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2024 में जो भारतीय महिला हॉकी टीम की नई कैप्टन बनी है उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Salima Tete. Option number D आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन का जो पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है ये किसके नेतृत्व में आयोजित हुआ? तो right answer option number D रहेगा आपका भारत के नेतृत्व में। और फ्रेंड्स इस सम्मेलन का जो विषय था वो था citizen tech, digital public infrastructure, transformative technology for citizens. Next question, दुनिया की पहली एआई राजनयिक विक्टोरिया शी को किस देश द्वारा जो है विकसित किया गया? Right answer option number B है आपका यूक्रेन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत के पहले स्वदेशी बम वर्षक मानव रहित विमान F W D two zero zero B का अनावरण बेंगलुरु में हुआ है, इसे जो है किसने विकसित किया? तो option number A right answer रहेगा flying Wedge defence and aerospace Bengaluru द्वारा जो है फ्रेंड्स इसे विकसित करा गया है और ये भारत की पहली स्वदेशी बम वर्षक मानव रहित विमान है जिसका नाम है F W D two zero zero B. Next देखिए, टी ट्वेंटी पुरुष विश्व कप 2024 के लिए आईसीसी ने किस भारतीय को जो है मैच रेफरी नियुक्त किया? Option number D right answer है जवागल श्रीनाथ को। Next question, Ujjivan small finance bank के एमडी और सीईओ जो है फ्रेंड्स वो कौन नियुक्त हुए? Right answer option number B रहा रहेगा आपका संजीव नोटियाल जो है फ्रेंड्स इन्हें उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्ति मिली है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किसे वस्तु एवं सेवा कर अपीलीय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया गया? Right answer option number A रहेगा संजय कुमार मिश्रा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2024 में किसे कांस फ़िल्म महोत्सव के उद्घाटन समारोह में जो है विशेष पाम डी और पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, मेरिल स्ट्रीप को जो है फ्रेंड्स कांस फ़िल्म महोत्सव के उद्घाटन समारोह में विशेष पाम डी और अवार्ड से जो है वो सम्मानित किया जाएगा। कांस फ़िल्म महोत्सव जो है फ्रेंड्स इसके उद्घाटन समारोह में मेरिल स्ट्रीप को विशेष पाम डी ओर से सम्मानित किया जाएगा। ये जो है ये हॉलीवुड आइकन है और इन्होंने 1989 में कांस में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार भी जीता था। कांस फ़िल्म महोत्सव से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं तो 2024 में इसका सतहत्तरवां संस्करण आयोजित किया गया है। स्थापना इसकी 1946 में करी गई थी। आयोजन स्थल है इसका फ्रांस कांस में। नेक्स्ट है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत जो है फ्रेंड्स वो कौन से स्थान पर रहा? तो right answer option number B है आपका वन फिफ्टी नाइन्थ रैंक पे रहा Bharat world press freedom index 2024 में। फ्रेंड्स 2024 में जो है इसका बाईसवां संस्करण था और शीर्ष तीन देशों की अगर हम बात करें तो नंबर वन पे है नॉर्वे, नंबर टू पे है डेनमार्क और नंबर थ्री पे है स्वीडन। भारत का इसमें स्थान रहा वन फिफ्टी नाइन्थ, अंतिम स्थान इसमें रहा फ्रेंड्स एरिट्रिया का और कौन सा स्थान रहा एक सौ अस्सीवां। जारी इसे करा है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किसे राष्ट्रीय जूट बोर्ड के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का आपका रहेगा friends option number D Shashi Bhushan Singh को जो है एनजेबी के सचिव के रूप में नियुक्ति मिली है। भारतीय दुग्ध उत्पाद निर्माता अमूल टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए किस टीम का जो है वो प्रायोजक बना है? तो right answer option number D रहेगा ए एंड बी दोनों का, दक्षिण अफ्रीका और अमेरिका का। 2024 पुरुष एएफसी अंडर 23 एशियाई कप का खिताब जो है फ्रेंड्स वो किस देश ने जीता? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी है आपका, जापान द्वारा जो है 2024 पुरुष एएफसी अंडर 23 एशियाई कप टाइटल जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आठ ट्रिलियन रुपए से अधिक के मार्केट कैप के साथ भारत की शीर्ष पाँच कंपनियों में शामिल होने की उपलब्धि किस बैंक ने हासिल की? तो option number C right answer रहेगा आईसीआईसीआई बैंक ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक ने जो है फ्रेंड्स आठ ट्रिलियन बाजार पूंजीकरण मार पार जो है करने वाला ये भारत का दूसरा बैंक बन गया। ये उपलब्धि बैंक के मजबूत वित्तीय प्रदर्शन और निवेशकों के विश्वास को रेखांकित करती है। बाजार पूंजीकरण द्वारा शीर्ष जो कंपनियाँ हैं फ्रेंड्स टॉप तीन, उनके नाम आपको बता दूं। नंबर वन पे है रिलायंस इंडस्ट्रीज, नंबर टू पे है Tata consultancy services, number three पे है HDFC bank. Next is कोयला खनिज खनिक दिवस जो है फ्रेंड्स ये 2024 में कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है चार मई को। Option number D right answer रहेगा।
नेक्स्ट है हमारा वर्ष 2024 में स्वच्छ खेलों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए प्ले ट्रू अभियान जो है फ्रेंड्स इसका आयोजन किसने किया? Right answer option number A रहेगा नाडा ने, यानी कि राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी द्वारा प्ले ट्रू अभियान का आयोजन किया गया है। किस चीज़ के लिए? स्वच्छ खेलों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पहली बार दिल्ली दुबई रूट पर एयरबस ए थ्री फिफ्टी नाइन हंड्रेड के साथ अंतर्राष्ट्रीय यात्रा की शुरुआत किसने की? Right answer option number D है आपका एयर इंडिया ने। नेक्स्ट देखिए, वर्ष 2034 में परिपक्व होने वाले फ्लोटिंग रेट बॉन्ड जो है फ्रेंड्स ये किसने लॉन्च किए है? Right answer option number A है आपका आरबीआई, यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिकन एक्सप्रेस ने दुनिया भर में अपना सबसे बड़ा कार्यालय जो है फ्रेंड्स की कहाँ पर खोला? Right answer option number B है हरियाणा के गुरुग्राम में जो है अमेरिकन एक्सप्रेस ने दुनिया भर में अपना सबसे बड़ा कार्यालय जो है ये खोला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो किस राज्य सरकार ने भारत का पहला खगोल पर्यटन अभियान नक्षत्र सभा लॉन्च किया? Right answer option number A रहेगा फ्रेंड्स उत्तराखंड राज्य ने। नेक्स्ट देखिए, सातवीं भारत इंडोनेशिया संयुक्त रक्षा सहयोग समिति की बैठक जो है फ्रेंड्स की कहाँ पर आयोजित हुई? तो option number A right answer रहेगा भारत के नई दिल्ली में। नेक्स्ट इज आईसीसी ने वेस्ट इंडीज के बल्लेबाज डेवोन थॉमस को क्रिकेट में कितने वर्षों के लिए प्रतिबंधित कर दिया? Right answer option number A है फ्रेंड्स, पाँच वर्षों के लिए जो है ये प्रतिबंधित कर दिए गए हैं डेवोन थॉमस आईसीसी द्वारा, और ये जो है वेस्ट इंडीज के बल्लेबाज हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चंद्रमा के सुदूर हिस्से में नमूने एकत्र करने के लिए चांगई सिक्स मिशन जो है फ्रेंड्स की किस देश द्वारा लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया गया है चीन द्वारा। Option number A right answer है। नेक्स्ट इज किसे फिर से तीन वर्षों के लिए एचडीएफसी बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? Right answer option number C है अतनु चक्रवर्ती को। भारतीय रिजर्व बैंक ने अतनु चक्रवर्ती को जो है फ्रेंड्स तीन साल के लिए एचडीएफसी बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त करा है। क्वेश्चन में बात एचडीएफसी बैंक की आई है, आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं। तो एचडीएफसी बैंक की स्थापना अगस्त 1994 में हुई थी। मुख्यालय की बात करें तो वो महाराष्ट्र के मुंबई में है और करंट एमडी और सीईओ हैं एचडीएफसी बैंक के शशिधर जगदीशन। नेक्स्ट देखिए आपका क्वेश्चन, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन ने अगले दो वर्षों के लिए भारत की सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर जो है फ्रेंड्स वो कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? Right answer option number B रहेगा 6.6 प्रतिशत। नेक्स्ट इज वर्ष 2024 में पूर्व केंद्रीय मंत्री वी श्रीनिवास प्रसाद का 76 वर्ष की आयु में निधन हो गया। ये जो है फ्रेंड्स ये किस राज्य से थे? तो ये थे कर्नाटक राज्य से। Option number A right answer रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, इसके बाद आपके लिए मैंने टू क्वेश्चन का टेस्ट रखा है और आपको जो है मैं लास्ट में अपनी पेड ई बुक्स के बारे में भी बताऊंगी, तो वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, किसे UNESCO Guillermo Cano world freedom पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? Option number C right answer रहेगा, फिलिस्तीनी पत्रकारों को। तो फ्रेंड्स, इसमें जो है हमने 120 क्वेश्चन डिस्कस करें, एक क्वेश्चन आपका रिपीटेड था, ठीक है, टोटल 121 है तो 120 क्वेश्चन हमने डिस्कस करे और क्योंकि रिवीजन था ये आपका वीकली का, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और हेल्पफुल लगी होगी। अब आपके लिए टू क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, किसे स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री के रूप में जो है नियुक्त किया जाएगा? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर रहा? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। और फ्रेंड्स, आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दूं, अगर आपको हमारी पेड पीडीएफ्स खरीदनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। यहाँ पे आपको जो है इंडियन Polity की पेड पीडीएफ मिल जाती है। अगर आपको जनवरी से मार्च 2024 की जो है पेड पीडीएफ चाहिए वो भी मिल जाएगी। और रिसेंट में ही हमने जनवरी से अप्रैल तक की जो Current Affairs की पेड पीडीएफ है ये भी लॉन्च कर दी है। अगर आपको जो है सेपरेटली मंथली जो है पीडीएफ चाहिए पेड, वो भी आपको मिल जाएंगी मार्च, जनवरी, फरवरी, अप्रैल, ठीक है, इन सभी की। तो वीडियो में जो है वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी ये सभी पीडीएफ्स। और फ्रेंड्स, बात आती है इस वीडियो के फ्री पीडीएफ की, तो वो आप हमारे Telegram चैनल से ले सकते हैं, Current Affairs By Ravi नाम से है। डेली बेसिस पे आपको पीडीएफ दी जाती है डेली Current Affairs की और बाकी भी अन्य टॉपिक की। अगर आपको फ्री टेस्ट लगाना है तो आप हमारा ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, Ravi Study IQ GK के नाम से है, Ravi Study IQ GK का लोगो लगा हुआ होगा, यहाँ पे आप फ्री मॉक टेस्ट जो है वो लगा सकते हैं। और ई बुक्स के बारे में मैंने आपको ऊपर ही बता दिया। तो चलिए अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.